Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हमारा physical science chapter number two का force and motion का उससे क्वेश्चन। ये मैंने खुद से तैयार किया है और बाकी आपके बुक से भी है, तो इन तक वीडियो को देखिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Which physical quantity correspond to the rate of change of momentum? तो वो है force. State the relation between momentum of a body and the force acting on it. दोनों के बीच का रिलेशन क्या हो सकता है? तो न्यूटन के सेकेंड लॉ के अनुसार the rate of change of momentum of a body is directly proportional to the applied force. तो ये अप्लाइड force के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Force is directly proportional to the change in momentum by time taken. Next question है डिफाइन वन न्यूटन force. तो वन न्यूटन force को कैसे डिफाइन करेंगे? A newton is that force which when acting on a body, जब किसी वस्तु पर लगाया जाता है जिसका मास वन के जी हो, of mass one K G produces an acceleration of one metre per second square in it, तब उसके ऊपर त्वरण कितना उत्पन्न करता है? वो one metre per second square का त्वरण उत्पन्न करता है। Which physical principle is involve in the prince working of a jet aeroplane? Jet aeroplane पे कौन सा प्रिंसिपल काम करता है, कौन सा? तो वो है principle of conservation of momentum, यानी संवेग का संरक्षण का नियम उसी पर आधारित है। एरोप्लेन जेट का वर्किंग उसी पे ही आधारित है और उसी से ही वो वर्क करता है, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन मैंने अप, अपने से भी तैयार किया है और ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। उसके बाद का क्वेश्चन है कि if the mass of a body and the force acting on it are both double, what happens to the acceleration? जब किसी वस्तु की मात्रा और और बॉडी को मतलब उसकी मात्रा और force को डबल कर दिया जाए तो एक्सेलरेशन क्या होगा? तो एक्सेलरेशन रिमेन सेम। और name the physical quantity which makes makes it easier to accelerate a smaller car than a larger car. कौन सा ऐसा फिजिकल क्वांटिटी है? तो वो है मात्रा, यानी कार की मात्रा ही यानी मास ही उस फिजिकल क्वांटिटी को एक्सेलरेट करता है, क्या ईजियर बनाता है। और what name is given to the product of mass and velocity of a body? कौन सा प्रोडक्ट क्या हो सकता है? मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट क्या हो सकता है? तो वो है momentum. Name the physical quantity which is considered to be a measure of the quantity of the motion of a body. तो वो है motion. उसका राइट आंसर होगा motion, sorry momentum, sorry momentum. What is the total momentum of a bullet and the gun firing before firing? तो दोनों का मोमेंटम क्या होगा? तो दोनों का मोमेंटम जीरो होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपकी बुक से है। गति के कितने प्रकार होते हैं? तो गति गति के इस तरह से चार प्रकार होते हैं, और भी वाइब्रेशनल एंड ट्रांस और रोटेशनल जो है वो भी गति के प्रकार होते हैं। तो रैखिक गति, वृत्तीय गति, दोलनी गति और आवर्त गति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोलनी गति का एक उदाहरण दीजिए। तो दोलनी गति का एक उदाहरण आप दे सकते हैं झूले की गति, दीवार के घड़ी का पेंडुलम दे सकते हैं। ऑडियोमीटर से क्या मापा जाता है? तो ऑडियोमीटर से मापा जाता है दूरी।
और उसके बाद का है कि एक्सेलरेशन कितने प्रकार के होते हैं, त्वरण कितने प्रकार के होते हैं तो त्वरण तीन प्रकार के होते हैं, uniform acceleration, non uniform and average acceleration. इस तरह से ये क्वेश्चन है। उसके बाद का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। उसके बाद का क्वेश्चन है कि न्यूटन के द्वारा लिखित एक पुस्तक का नाम बताइए। तो न्यूटन के द्वारा लिखित पुस्तक का नाम प्रिंसिपिया है। बल क्या है? बल एक दैशिक राशि है, यानी ये वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। बल से हमें दिशा का ज्ञान होता है, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन है वो भी आपके बुक से ही है। तो इस तरह से मैंने टेन क्वेश्चंस आप लोग के लिए तैयार किए और टेन क्वेश्चन आपके बुक के हैं। उसके बाद का क्वेश्चन क्या है कि मोमेंटम की ऐसा यूनिट बताइए, यानी संवेग का ऐसा यूनिट होगा केजी मीटर पर सेकेंड। जड़त्व का नियम किस लॉ को कहा जाता है? तो जड़त्व का नियम न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ को ही कहा जाता है। न्यूटन के सेकेंड लॉ से किसकी परिभाषा प्राप्त होती है? तो न्यूटन के सेकेंड लॉ से लॉ से हमें बल की परिभाषा प्राप्त होती है, ठीक है। तो न्यूटन के सेकेंड लॉ से हमें बल की परिभाषा प्राप्त होती है और फ़र्स्ट लॉ को हम लोग जड़त्व का नियम कहा जाता है। या बुक को पढ़ेंगे तो आपको और ज़्यादा ईजी होगा, तो पहले स्टडी करते जाइए, बाकी क्वेश्चन अपने आप होते जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो कि नाइन ए वन है, एक और क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, तो उसका आंसर भी मैंने यहाँ पे लिख रखा है। एक न्यूटन का मान कितना है? तो एक न्यूटन का मान है one K G into one metre per second square, ठीक है। तो इस तरह से आपके टेन क्वेश्चन हो गए, टेन क्वेश्चन मैंने भी तैयार किए हैं। इस तरह से ट्वेंटी क्वेश्चन हुए जो very short type question answer को आप लिख सकते हैं और भी क्वेश्चन आप खुद से भी तैयार कर सकते हैं। और कुछ प्रॉब्लम होगा इस चैप्टर से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं कोशिश करूंगी कि मैं आप लोग के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आऊँ। और thanks for your comment, subscription and please to like and share. Thank you, keep watching, bye bye.